गाइस जय हिंद, मैं RK Mishra Engineers Adda पे स्वागत करता हूं। दोस्तों DSSSB-JE का exam date बहुत एक चर्चा का विषय बना हुआ है। स्टूडेंट्स पूछ रहे हैं कि जो पहले ऑफिशियल नोटिफिकेशंस में जो मार्च के आसपास देना था, क्या मार्च में एग्जाम होगा? तो देखिए दोस्तों, आज हो गया चौदह फरवरी, राइट, चौदह दिन और बचा हुआ महीना, और इन्होंने DSSSB-JE ने एक नोटिफिकेशन जारी किया था अराउंड, मुझे ऐसा लगता है कि मैं दिखा देता हूं बच्चे, ये सात फरवरी का है। इसमें पूरे मार्च का इन्होंने अराउंड ऑलमोस्ट अलग अलग एग्जामिनेशन से शेड्यूल को फिक्स कर दिया था। दो हज़ार इक्कीस वाली जो वैकेंसी आई थी इलेक्ट्रिकल एंड मैकेनिकल वाली, तो नंबर ऑफ एप्लीकेंट्स ज़्यादा होने की वजह से ऑलमोस्ट पूरा मार्च आपके एग्जामिनेशन में व्यस्त है। तो जहां तक लगता है कि देखो, मैं आपको एक टीचर होने के नाते यही कहूंगा कि अभी तक जो पुराना डेट है मार्च में एग्जाम होने का, उसी के हिसाब से अपनी प्रिपरेशंस करो। बट एक जो समझदार इंसान होने के नाते आप लोगों को ये जरूर कह सकता हूं कि एग्जाम मुझे ऐसा लगता है कि मार्च में होने के चांसेस कम है। मतलब अस्सी परसेंट मुझे ऐसा लगता है कि मार्च में एग्जाम नहीं होगा, माइट भी हो सकता है ट्वेंटी परसेंट बहुत रेयरेस्ट है। बट मैं जो आपको बस इतना बोलूंगा कि अभी आपको क्या है ना कि मार्च को लेकर के एग्जाम, और आप लोगों के अंदर टैलेंट है, आप लोगों के अंदर प्रतिभा है, आप इस डेट को लेकर के करेंगे, तैयारी कर पाएंगे। और एक्सटेंड होता है तो फिर और एडिशनल मौका मिलेगा, उससे थोड़ा सा बच्चों के नंबर बढ़ने वाले हैं। देखो टाइम मिलेगा तो बच्चे ऑटोमेटिक पढ़ेंगे अच्छे से, ठीक है। तो सिलेबस चूंकि बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है यार, इनफैक्ट मैं तो DSSSB-JE को इसमें खरी खोनी, मतलब गजब का बेवकूफ़ी है यार कि DSSSB-JE जैसे एग्जाम में I S P C S का सिलेबस पढ़वा रहे हैं, इससे ज़्यादा इंडियन इंजीनियरिंग सर्विस के सिलेबस है भाई, गजब की स्थिति है यार। फिर भी ठीक है, ये सिलेबस ज़्यादा है तो सबके लिए है देखो, हाँ, लेकिन ये है कि आप अपनी प्रिपरेशंस करो उसी के हिसाब से। अगर अप्रैल में भी होगा, लेकिन अप्रैल में चांस पेपर होंगे, क्योंकि अभी दिल्ली में <laughs> मतलब केजरीवाल साहब अच्छा कर रहे हैं और एग्जाम करा देंगे आपका, परेशान मत होइए, ज़्यादा एक्सटेंड नहीं जाएगा, तो प्रिपरेशंस अपनी करती रहो, ठीक है, ठीक है। तो गाइज ये देखिए, आप DSSSB-JE का प्रिपरेशंस करना तो ना के अमाउंट ना के बराबर आप लोग देखो, देखो मैं प्रमोशन नहीं करना चाह रहा था, बट फिर भी एक इन्फॉर्मेटिव चीज़ मैं आपको दे देता हूँ। जिनको चाहिए फटाफट Y two zero one code लगा देना, और ये बैच आपको मात्र तेरह सौ रुपये में पाँच सौ घंटे की लाइव क्लास मिल रही है, फाइव हंड्रेड लाइव, जिसमें engineering mathematics, chemistry, physics, English, Hindi, मतलब जो sorry core subject, non technical subject, general engineering, सब कुछ मिलेगा। और ये आप लोग लेकर के लोवेस्ट प्राइस में चल रहा है, मैं आपको बता रहा हूँ। पाँच सौ घंटे की लाइव क्लास जो हो चुकी है उसको रिकॉर्डेड मिल जाएगा। वीडियो के नीचे लिंक पड़ा हुआ है, या आप चाहो तो महापैक ले सकते हैं, महापैक में इसको ऑलरेडी मिल जाएगा। डबल वैलिडिटी चल रहा है वैलेंटाइन डे पे बच्चे, तो Y two zero one code पे आपको ये सेवेंटी एट परसेंट आपके साथ साथ बारह महीने का महापैक चौबीस महीने के लिए मिल जाएगा, ध्यान दीजिएगा। और ये ज्वाइन करते समय आपको कोड यूज करना, ये रात को ऑफर खत्म हो जाएगा दोस्त, ये रात को ऑफर खत्म हो जाएगा, बाकी आपकी इच्छा, ठीक है। चलो ये सारी चीजें हैं, अपनी प्रिपरेशन अच्छे से करो। एग्जाम डेट मैंने आपको बता दिया, चांसेस है अप्रैल में आपको हो जाए एग्जाम, है ना। ट्वेंटी परसेंट चांसेस है कि आपका मार्च में हो जाए, मार्च में हो, बहुत रेयरेस्ट है क्योंकि मार्च का कैलेंडर जारी हो चुका है। March almost DSSSB-JE के लिए बुक हो चुका है पुराना एग्जामिनेशन को लेकर के, ठीक है। Thank you, please be attention, अपनी प्रिपरेशन अच्छे से करो। बाय बाय। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर करते रहिए, किसी भी कंफ्यूजन के लिए वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। देखो ये मैं मतलब कि अपने मन से नहीं बता रहा हूँ यार, जो स्टैटिक्स है, जो डाटा है उसके बिहाफ पे मैंने आप लोगों से इंफॉर्मेशन को शेयर की, ठीक है। Thank you.